हेलो एवरीवन, दोस्तों क्लास ट्वेल्थ के बाद अगर आप चार साल वाला बीएड करना चाहते हो, जिसको four year integrated teacher education programme करा कहा जाता है, तो इसके एडमिशन कब से होंगे, क्या इसका eligibility criteria, selection process क्या रहता है, कौन-कौन से इंस्टीट्यूट हैं जो आपको four year integrated teacher education programme में इनरोल करवाते हैं, आज की इस वीडियो में इसी टॉपिक के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। सबसे पहली चीज़ दोस्तों आपको ये बताना चाहता हूँ कि अभी हाल फिलहाल में जो बीएड का प्रोग्राम है वो दो साल वाला भी चल रहा है, चार साल वाला भी चल रहा है। अगर आप ग्रेजुएशन के बाद परस्यू करना चाहते हो तो दो साल वाला बीएड आप कर सकते हो, वो अभी भी चल रहा है, जिसके एडमिशन मोस्टली यूनिवर्सिटीज़ में सीयूईटी के थ्रू होते हैं या मोस्टली यूनिवर्सिटी का खुद का एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है, जैसे आईपीयू का होता है या फिर यूपी बीएड होता है, बिहार बीएड होता है। तो ये दो साल वाला बीएड जो ग्रेजुएशन के बाद अगर आप परस्यू करना चाहते हो तो ये अभी भी चल रहा है और ये आगे आने वाले तीन चार सालों तक और चलता रहेगा, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन एनईपी के अंदर एक रूल आया था कि जो अब टीचिंग लेवल पे जो स्टूडेंट जाना चाहते हैं क्लास नर्सरी से लेके एवन क्लास ट्वेल्थ तक, तो उन्हें अब बीएड चार साल का करना होगा। और उसी स्कीम के तहत 2023 में Nta ने एक national common entrance test organise करवाया था, कंडक्ट करवाया था, जिसके थ्रू अलग-अलग इंस्टीट्यूट जो है वहाँ पर चार साल वाले बीएड के अंदर एडमिशन दिलवाया गया था। हालाँकि कुछ इंस्टीट्यूट जैसे डीयू के अंदर कुछ स्पेसिफिक कॉलेजेस हैं या फिर कुछ बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी यूपी के अंदर हैं, ये चार साल वाला बीएड बीएड प्रोग्राम ऑलरेडी करवाते थे क्लास ट्वेल्थ के बाद, जिसको बीएलएड का नाम दिया जाता था। लेकिन अब इसका नाम चेंज करके इसको four year ITEP integrated teacher education programme कर दिया गया है। तो ये प्रोग्राम के एडमिशन कब होंगे दोस्तों? देखिए अगर हम लास्ट ईयर की बात करें, ये आप लोग देख सकते हो 26 जून को लास्ट ईयर इसके एडमिशन शुरू हुए थे और 19 जुलाई तक इसके फॉर्म चले थे। और जो इसका एग्ज़ाम वगैरह है वो फ़िलहाल इसमें नहीं लिखा हुआ, बट वो एग्ज़ाम अगस्त के आसपास कंडक्ट हुआ था, ठीक है। और उसके थ्रू अलग-अलग इंस्टीट्यूट में इसके जो एडमिशन है वो हुए थे। अब इस एग्ज़ाम के लिए जो फ़ीस रहेगी वो बारह सौ रुपये रहती है जनरल की, ओबीसी की एक हज़ार रुपये रहती है और एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी और थर्ड जेंडर की छः सौ पचास रुपये इस एग्ज़ाम की फ़ीस रहती है। याद रखिए इस एग्ज़ाम का जो मिनिमम क्राइटेरिया है वो है क्लास ट्वेल्थ। अगर आप क्लास ट्वेल्थ पास आउट हो या फिर अपियरिंग में भी हो तो भी आप इसका जो फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हो। इसका एग्ज़ाम Nta करवाता है। लास्ट ईयर ये जून में इसके फॉर्म निकले थे, लेकिन इस बार उम्मीद है फॉर्म थोड़ा जल्दी रिलीज हो जाएंगे, because last year first time ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया था Nta द्वारा। और अब उम्मीद है चूँकि ये एग्ज़ाम अब अलग-अलग इंस्टीट्यूट के लिए सेपरेट एग्ज़ाम नहीं, कॉमन ही होगा, तो एक तो ये है कि और भी इंस्टीट्यूट इसमें ऐड होंगे और दूसरी बात यह है कि इस बार एग्ज़ाम जल्दी करवाया जा सकता है, तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। टेस्ट पेपर इसमें क्या होता है, objective type MCQ based exam इसका आता है, कंप्यूटर बेस्ड मोड में अलग-अलग मीडियम्स में इसका एग्ज़ाम रहता है। लैंग्वेजेस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो।
ये देखिए, ये स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन है। टोटल मैं क्वेश्चंस आपको बताऊँ तो 160 क्वेश्चंस रहते हैं, ठीक है, 160 क्वेश्चंस रहते हैं। अब वो किस तरीके से डिवाइड कर जाते हैं वो देखिए। सेक्शन वन में आपके दो लैंग्वेजेस होती हैं, लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू, ठीक है। इसमें क्या करना होता है, एक लैंग्वेज से 20-20 क्वेश्चंस होते हैं, तो सेक्शन वन में टोटल 40 क्वेश्चन होगा, ठीक है। इसके बाद सेक्शन टू टू होता है आपका डोमेन स्पेसिफिक। डोमेन स्पेसिफिक के अंदर 26 डोमेन्स के आपके पास ऑप्शन होते हैं, जिसमें से कोई तीन डोमेन आपको चूज करने होते हैं। और जनरली ये जो तीन डोमेन होते हैं ये वही होते हैं जो आपने अपने स्कूल लेवल इलेवन ट्वेल्थ में पढ़े हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आप ह्यूमैनिटीज़ स्ट्रीम से हो तो आप हिस्ट्री ले सकते हो, पॉलिटिकल साइंस ले सकते हो, ज्योग्राफी ले सकते हो। तीन डोमेन सब्जेक्ट्स आपको लेने होते हैं। अगर आप साइंस स्ट्रीम से हो तो बायोलॉजी हो गया, केमिस्ट्री हो गया, या फिर आप कॉमर्स स्ट्रीम से हो तो अकाउंटेंसी हो गया, बिजनेस स्टडीज़ हो गया। तो सेक्शन टू के अंदर तीन डोमेन लेने होते हैं, हर डोमेन से 25-25 क्वेश्चंस होते हैं, तो 75 क्वेश्चंस आपके सेक्शन टू से हो गए। इसके बाद सेक्शन थ्री होता है, वो जनरल टेस्ट होता है जिसमें 25 क्वेश्चंस होते हैं, तो 75 के बाद 25 क्वेश्चंस आपके सेक्शन थ्री से हो गए। तो इस तरीके से 140 क्वेश्चन ये हो गए। और इसके अलावा 20 क्वेश्चन आपके टीचिंग एप्टीट्यूड से रिलेटेड होते हैं, जिसमें टीचिंग मेथडोलॉजी जो होती है, पेडागोजी वगैरह, उस चीज़ से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इस तरीके से टोटल 160 क्वेश्चंस इसमें आप लोगों से पूछे जाते हैं, ठीक है। लैंग्वेजेस जो भी आपने पढ़ा है स्कूल में वो आप लोग ले सकते हो। और यहाँ पे डिटेल्स भी गिवन है अलग-अलग लैंग्वेजेस वगैरह की, कौन-कौन सी लैंग्वेजेस कंसिडर होंगी, ठीक है। ये सेक्शन वन में जो लैंग्वेजेस 33 लैंग्वेजेस हैं, इनमें से कोई दो लैंग्वेजेस लेनी होती हैं। फिर डोमेन सब्जेक्ट्स की लिस्ट आएगा, आप कौन से ले सकते हो। तो इस तरीके से सारी चीज़ें चलती हैं। ये जो एग्जामिनेशन होता है ये मल्टीपल डेज यानी कि दो शिफ्ट में करवाया जाएगा, एक दिन में दो शिफ्ट होंगी। अब आपकी कौन सी शिफ्ट वगैरह रहेगी वो सब चीज़ें आपके एडमिट कार्ड में क्लियर होती हैं। 180 मिनट का एग्जाम रहता है जिसमें 160 क्वेश्चंस आपको करने होते हैं। सिलेबस वगैरह आप यहाँ पे देख सकते हो। डोमेन का सिलेबस देखना है तो आप वेबसाइट पे जाकर ncet की वेबसाइट पे जाकर डोमेन का सिलेबस यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हो, जिसमें सब्जेक्ट वाइज सिलेबस आपको मिल जाएगा, ठीक है। और भी जो भी चीज़ें हैं, जनरल टेस्ट हो गया या टीचिंग एप्टीट्यूड हो गया, तो उन सब चीज़ों का सिलेबस आप वहाँ जाकर देख सकते हो। जनरल टेस्ट और लैंग्वेजेस के बारे में आप यहाँ पे देखो जो लिखा हुआ है, जो भी लैंग्वेज आप चूज़ करते हो तो उसका reading comprehension part, literary aptitude और वोकेबलरी वगैरह आप लोगों को चेक करी जाती है। eligibility मैंने आपको बता दिया, क्लास ट्वेल्थ, ठीक है, इसमें है और कोई इसमें एज लिमिट नहीं है फिलहाल के लिए, ठीक है। तो इसमें आप लोग देख सकते हो, जो फाइनल एग्जामिनेशन में अपीयर होंगे वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों कौन-कौन से इंस्टीट्यूट हैं जिन्होंने लास्ट ईयर इसका जो एग्ज़ाम है वो एक्सेप्ट किया था। इसमें नॉर्दर्न रीजन के अंदर 16 इंस्टीट्यूट थे, ईस्ट के अंदर 8 थे, वेस्ट के अंदर टोटल 7 थे और साउदर्न रीजन के अंदर टोटल 11 इंस्टीट्यूट थे जिन्होंने इसका जो एग्ज़ाम है वो अपीयर किया था। और टोटल अप्रोक्स 3950 सीटों पर इसमें एडमिशन हुए थे। अब पूरी पूरी उम्मीद है कि इसमें जो सीट्स है वो इंक्रीज़ भी करी जाएंगी। डीयू भी यहाँ पे हुआ था, पार्टिसिपेट किया था डीयू ने भी, और अंबेडकर यूनिवर्सिटी है दिल्ली के अंदर, उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया था, इग्नू ने भी इवन पार्टिसिपेट किया था अगर मैं दिल्ली स्पेसिफिक रीजन की बात करूँ तो। इस तरीके से ये सारी चीज़ें इसमें चलने वाली हैं।
और इसमें एडमिशन का प्रोसेस कुछ इस तरह से होता है, जैसे Nta का काम तो सिर्फ ये है कि आप इस Nta की वेबसाइट पर इसका एप्लीकेशन फॉर्म भरोगे इन फ्यूचर और एग्ज़ाम दोगे और Nta इसका स्कोर कार्ड रिलीज़ कर देगा। इतना करने के बाद Nta का काम खत्म हो जाता है। फिर जिस भी इंस्टीट्यूट में आपको एडमिशन चाहिए उसका सेपरेट काउंसलिंग फॉर्म रिलीज़ करा जाता है, वो फॉर्म आपको भरना होता है और then जो भी उस यूनिवर्सिटी के रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं उसके अकॉर्डिंग आपको एडमिशन लेना होता है। इसके अलावा कुछ और अगर इंपॉर्टेंट चीज़ों की हम बात करें तो ये प्रोग्राम चार साल का ही होगा दोस्तों, ये तो मैं आपको बता चुका हूँ। नई जो पॉलिसी आई थी एन ई पी 2020, उसके तहत ये जो कोर्स है इंट्रोड्यूस करा गया था। हालांकि अगेन मैं रिपीट करता हूँ, एन ई पी आने से पहले भी कुछ कुछ इंस्टीट्यूट हैं जो इस कोर्स को अलग नाम से चला रहे थे, जैसे डी यू के अंदर काफ़ी सारे कॉलेजेस हैं जिसमें बी एल एड का प्रोग्राम काफ़ी टाइम से चलता हुआ आ रहा है। यूपी के अंदर कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं, ठीक है, लखनऊ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर ये कोर्स होता है। तो ये सब चीज़ें हैं। और इसके अलावा इस प्रोग्राम में जब आप एडमिशन लेते हो तो कुछ इस तरीके से आपको पढ़ाया जाता है। लाइक अगर आपको प्री स्कूल का टीचर बनना है ग्रेड टू तक, तो फाउंडेशनल स्टेज में आपको पढ़ाया जाएगा, प्रिपरेटरी स्टेज में पढ़ाया जाएगा अगर आपको क्लास थ्री से फिफ्थ तक के स्टूडेंट को पढ़ाना है, मिडल स्टेज के अकॉर्डिंग पढ़ाया जाएगा अगर आपको सिक्स टू एट को पढ़ाना है, और सेकेंडरी लेवल के अकॉर्डिंग सेकेंडरी स्टेज में आपको पढ़ाया जाएगा यदि आपको नाइन टू ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट्स को पढ़ाना है, ठीक है। और ये इनका रो इनका पूरा टारगेट है कि जो 2030 है, यहाँ पे आप देखो 2030 तक मिनिमम जो क्वालिफिकेशन रखेंगे वो, वो ट्वेल्थ के बाद ये फोर ईयर वाला बीएड ही रखेंगे। और मेरे हिसाब से जो दो साल वाला बीएड है वो अभी तो चलता रहेगा, अगले तीन चार सालों में और वो चलता रहेगा, लेकिन 2030 तक टारगेट है कि उस पूरे दो साल वाले बीएड को कम्प्लीटली डिस्पोज ऑफ कर दिया जाएगा, ठीक है। तो यही दोस्तों इस वीडियो में इन्फॉर्मेशन थी, बाकी जब भी फॉर्म रिलीज होंगे तो we will inform you. Thank you.